तो गाइस अगर आपको व्हाट्सएप पे कुछ इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, आप व्हाट्सएप पे किसी भी फ़ोटो का जो है आप स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश करते हैं तो आपको कुछ इस टाइप की प्रॉब्लम देखने को मिलती है, can't take screenshot due to pre restrictions. तो ज़रूरी नहीं है कि यही एरर है, आपके फ़ोन में कुछ अलग टाइप से भी एरर आ सकता है। कहने का मतलब ये है सीधा सीधा कि आप जो है व्हाट्सएप पे किसी की भी प्रोफाइल की जो है, है फ़ोटो का जो है आप स्क्रीनशॉट नहीं ले पा रहे, कुछ इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो चलिए जान लेते हैं किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके लिए आपके पास एक और फ़ोन होना चाहिए जो कि मेरे पास है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि मतलब कैसा भी फ़ोन हो, बस उसमें कैमरा होना चाहिए, फ़ोटो क्लिक होनी चाहिए बस। उसके बाद अब आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है व्हाट्सएप वेब, ये चीज़ आपको सर्च कर लेना है। और उसके बाद आपको फर्स्ट नंबर पे वेबसाइट देखने को मिलेगी, आपको इस पर क्लिक करना है। और उसके बाद अब आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, अगर आपको कुछ इस तरह का देखने को मिलता है तो आपको ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करना है और डेस्कटॉप साइड पे क्लिक कर देना है, जिसके बाद ये डेस्कटॉप साइड में ओपन हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे कुछ इस टाइप से जो है ओपन होगा, आपको यहाँ पे थोड़ा वेट करना है। कुछ इस तरीके से आपको दिखा दिखेगा, आपको यहाँ पे एक क्यूआर देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सेकंड फ़ोन लेना है। सेकंड फ़ोन से आपको ना इस क्यूआर को थोड़ा बड़ा करना है और इसकी ना एक फ़ोटो क्लिक कर लेनी है, ठीक है। फ़ोटो क्लिक करने के बाद अब आपको जाना है अपने मेन व्हाट्सएप में और मेन जो भी व्हाट्सएप ऐप है उसमें जाना है। ऊपर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, लिंक डिवाइस पे क्लिक करना है, यूज़ डिवाइस पे क्लिक करना है, यूज़ मोबाइल डेटा, यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट से पैटर्न से वेरीफाई कर लेना है। और जो आपने क्यूआर की फ़ोटो क्लिक क्लिक की हुई सेकंड फ़ोन में, इसे आपको नीचे कैमरे से स्कैन करना है, ठीक है। इसे स्कैन करना है तो यहाँ पे आपकी जो आईडी है वो ब्राउज़र में लॉगिन हो जाएगी। तो इसके बाद अब आप किस तरह से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, तो ये हो चुकी है। अब आपको जाना अपने क्रोम ब्राउज़र में, तो यहाँ पे आपकी जो आईडी है वो लॉगिन हो जाएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारी जो चैट है वो लोड हो रही है। अब आप आपको जिसकी भी जो है प्रोफाइल का स्क्रीनशॉट लेना है उस पर आपको क्लिक करना है, जैसे कि ये है बॉबी, तो उसकी उस पर आपको टच करना है। उसके बाद यहाँ पे साइड में उसकी चैट ओपन हो जाएगी और ऊपर आपको उसकी फ़ोटो पे क्लिक करना है। फ़ोटो पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, फ़ोटो दिख जाएगी। जैसे आप इस पर टच करेंगे तो फ़ोटो बड़े साइज में ओपन हो जाएगी। तो अब आपको क्या करना है, इस पर आपको प्रेस करके रखना है, डाउनलोड इमेज करना है, वरना आपको कुछ बड़ा यहाँ से फ़ोटो करके और आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं यहाँ से। दोनों काम आप कर सकते हैं। अब आपको जाना है अपने फ़ोन की गैलरी में और अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मैं दिखा दे रहा हूँ, ये वो है जो मैंने स्क्रीनशॉट लिया, ये वो है जो मैंने डाउनलोड की है और ये तो पहले की है जो कि ब्लर है और ये है। तो कुछ इस तरह से जो है आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो जो है पसंद आया होगा।